तुलसी के पौधे में बान देना ये एक चीज, हजार गुना धन में वृध्धी होगी इसकी बेना तुलसी का पौधा अधूरा होता है भगवायन श्रेकर्ष ने स्वयं की थी तुलसी की पूद्रा और बताया था ये रहस से नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चानल में दोस्तों तुलसी का पौधा तो प्रतीक हिंदू घर में होता है लेकिन बहुत कम लोग तुलसी के संबन में शास्त्रों में बताये गई महत्वपू नियम नहीं जानते तुलसी की पूद्रा कैसे करने चाहिए तुलसी को जल कैसे दिना चाहिए तुलसी में कौन सी वस्तू रखनी शुब होती है आदी कई महत्वपू नियमों का पालन करना अवश्य होता है इसके अलावा अगर आप तुलसी के नीचे एक चीज बान देते हैं तो आपको मा तुलसी का धेर सारा आश्रवाद मिलता है और आपके घर में महालक्षमी का सदेव ही निवास रहता है दोस्तों तुलसी का पौधा घर में होना परिवार के प्रतिक सदस्य के लिए लापकारी होता है ये पौधा हर प्रकार से उप्योगी होता है पुरानों गैनुसार तुलसी में देवी लक्षमी का वास होता है और नियमित रूप से इस पौधी की पूटरा कहने से लाभ भी अवश्रे मिलता है लेकिन यदि आप घर में रखने के साथ ही उसके नीचे ये एक चीज बान देते हैं तो आपको तुलसी लगाने का कई गुना अधिक फल प्राप्त होता है क्योंकि इस एक चीज के बिना तुलसी मा अधूरी मानी जाती है ये चीज तुलसी को संपून बनाती है इसलिए श्रास्ट्रों में इसका सबसे अधिक महत्व बताया गया है दोस्तो भारत में ही नहीं बलकि संसार के अधिकतर देशों में तुलसी को बहुती गुनकारी पौधा माना जाता है इस पौधी में अनेक औशुधी गुन होने क इसका अध्यात्मिक तौर पे भी बहुत बड़ा महत्व बताया गया है प्रतेक धार्मिक स्थान हो अत्वा को यक्य हो उसमें तुलसी का प्रयोग अवश्री किया जाता है विश्नु पुरान में तुलसी को भगवान विश्नु की पत्नी कहा गया है इसी कारण से तुलसी और महेश यानि कित्री देव का निवास होता है और तुलसी की पूजा करने से सभी पाप उसी प्रकार से नश्ठ हो जाते हैं जैसे सूरे के उदे होने पर रात्री का अंधकार नश्ठ हो जाता है शास्त्रों के अनुसार जिन घरों में तुलसी का पौधा सधेवी हरा भरा उस घर में सुक शांती और सम्रिधी बनी रहती है भगवान विश्नु की पूजा में और उन्हें चड़ाए जाने वाले भोग में तुलसी के पत्र अवश्य होने चाहिए क्योंकि तुलसी पत्र के बिना भगवान विश्नु किसी भी प्रकार का भोग स्विकार नहीं करते इसलिए प्रतीक घर में तुलसी का पौधा होना बहुत जरूरी है अगर आपके घर में तुलसी है तो सुक शांती और सम्रिधी के लिए तुलसी मा को चुन्री अवश्य चड़ानी चाहिए अकसो लोग तुलसी का पौधा तो लगा देते हैं लेकिन उनसे ये गल्ती हो ज पौधा आती है कि वे तुलसी मा को चुन्री नहीं चड़ाते जिसके कारण उन्हें तुलसी लगाने का शौफ फौल प्राप नहीं होता हमीश्व धिहान रहे कि तुलसी का पौधा चुन्री के विना अधूरा होता है तुलसी केवल एक पौधा नहीं बलकि वै देवी है विश्नु पत्नी है, उने हम अपनी माता मानते हैं। इसलिए तुलसी को चुनरी अवश्य ही चड़ानी चाहिए। इसलिए पती पत्नी में प्रेम और विश्वास बरता है। घर में रहने वाली सदा सुहागिन और सुभागे शाली रहती है। लेकिन तुलसी को चुनरी चड़ाते समय आपको ये बात ध्यान में रखने चाहिए कि आप तुलसी को लाल रंग की चुनरी ना चड़ाएं लाल रंग का संभन मंगल ग्रह से होता है और बुद ग्रह तुलसी से संभन दित होता है मंगल और बुद्ध ग्रह मित्र नहीं है बूड के अनगूल शुक्र ग्रह और शनी है इसलिए तुलसी पर लाज चुनरी कभी नहीं चुडाने चाहिए आप तुलसी पर हरे रंग की या फिर पीले रंग की अत्वा नीरे रंग की चुनरी चुडा सकते हैं लेकिन लोग पुरानी फटी हुई चुनरी तुलसी पर बान देते हैं ऐसा करना अशुब होता है तुलसी पर नई चुनरी ही बानने चाहिए तुलसी पर चुनरी बानने के लिए एकादिश्री का दिन सर्वो तम है आप किसी भी एकादिश्री के दिन नई चुनरी राकर उसे तुलसी के पौधे पर बान सकते हैं इससे आपको कई गुना अधिकला प्राप्त होगा तुलसी को बिना चुनरी के कभी न रखें अगर चुन्री पुरानी हो जाए तो चुन्री को एकादिशी के दिन ही बदलना चाहिए दोस्तों तुलसी का विवा भी अवश्य करना चाहिए इसे मनुश्य के सभी दुखों का आंध होता है और संसारी जीवन सुख में बीटता है दोस्तों कुछ लोग जाने अन जाने में तुलसी के पास ऐसी चीज रख देते हैं जिसे तुलसी का अपमान होता है तुलसी का पौधा बहुत इस सम्मेंदर शीर होता है इसकी अच्छी तरह से देखभल करने पड़ती है तभी इसकी शुफ फल प्राप्त होते हैं इसलिए तुलसी के पौधे के पास आपको अपने मुख से अपश्रब नहीं बोलने चाहिए तुलसी के पास भोल से भी जूते, चपल, ढाड़ू, पोटरा नहीं रखना चाहिए इसे पाप माना गया है जहां पर तुलसी का पौधा हो, उस थान के आस्पस आपको थूकने में भी घोर अनर्थ होता है तुलसी के पास जल से भरा हुआ पात्र भी नहीं रखना चाहिए तुलसी के पौधे के पास दीपक जलाने के बाद दीपक को वहां से हटा देना चाहिए क्योंकि तुलसी के नीचे भूजा हुआ दीपक रखना अश्रुब माना राता है जिस थान पर तुलसी का पौधा होता है उस थान को हमीशा ही स्वच रखना चाहिए इसलिए नियमित रूप से तुलसी के पौधे के पास साफ सफाई का ध्यान रखें तुलसी के पौधे में शिवलिंग और गनीशी के प्रतेमा नहीं रखनी चाहिए साथ ही उसी गमले में किसी भी अन्य प्रकार का पौधा लगाना अश्रुब होता है तुलसी के पौधे के पास कपड़े भी नहीं सुखाने चाहिए अने था कपरों से गंदा पानी तुलसी के पौधे पर गिर सकता है ध्यान रहे तुलसी के पौधे के पास नाखों नहीं तोड़ने चाहिए इससे तुलसी का अपमान होता है किदि तुलसी के पत्ते सूप कर गिर जाते हैं तो उन्हें कच्रे में नहीं फेखना चाहिए, उन पत्तों को आप तुलसी की मिट्टी में ही दबा दे रविवार के दिन तुलसी के पत्ते नहीं तोड़ने चाहिए, रविवार को तुलसी को जल भी नहीं चड़ाना चाहिए बाकी दिन नित्टे बिने चूँके तुल्सी को सुबह जल देना चाहिए और शाम के समय इक दीपक जलाना चाहिए अक्सर महीला आए स्फान के बाद अपने ब Alabama खुले रखकर ही तुल्सी को जल देती है ऐसा करना गलत है माईला को हमेशा ही अपने बाल बांद कर माती पर सुन्दूर लगा करी तुलसी को जल देना चाहिए इसे तुलसी का आश्रवाद आपको प्राप्त होता है घर में तुलसी का पौधा लगाते समय दिहान रहे कि इसके लिए गंदी मिठी का उपयोग बिलकुल ना करें तुलसी के पौधे के लिए शमशान की अत्वा गंदी वाले स्थान की मिठी का उपयोग नहीं करना चाहिए इससे तुलसी मा रुष्ट हो जाती है और तुलसी का पौधा कभी विगंदी स्थान पर नहीं लगाना चाहिए जैसे नाली अत्वा बात्रों के पस तुलसी के पौधे में कभी विगंदा पानी ना डाले जो बहुत ही अश्रुब माना जाता है घर में तुलसी का पौधा कभी सूखना नहीं चाहिए शास्त्रों में ऐसी मानता है कि तुलसी का पौधा सूखना अकाल मृत्यों की सूचना देता है घर में तुलसी का पौधा सूख जाए तो घर की सूख समरेदी खतन हो जाती है सूखी हुई तुलसी में मा लक्षमी का वास नहीं होता वासु शास्र के अनुसार तुलसी का पौदा सूख जाये तो ये आने वाली किसी विपत्ती या धुरगटना का संकेत है इसे तुलसी के अच्छे से खयाल रखना चाहिए उसे नियमेज रूप से जल देकर हरा भरा रखना चाहिए तुलसी में कभी किसी प्रकार की कैमिकल नहीं दालने चाहिए केवल खादे परदात और गोबर का ही प्रयोक करना चाहिए इस बात का खयाल रखें कि तुलसी में मकडी के जाले अत्वक कीरे वगेरा नहीं लगे ऐसे स्थान पर लक्ष्मी वास करती है इसलिए किसी प्रकार की गंदकी ना होने दे शास्त्र के अनुसार मासिक धर्म के दोरान महिला को तुलसी के पौधों में पानी नहीं दाना चाहिए और तुलसी को छूना भी वर्जत है तुलसी को बिना स्नान की छूना या जल देना वर्जत है और पैरों में चपपल आदी पहन कर भी तुलसी को जल नहीं देना चाहिए इस चीज का भी ध्यान रखें कि जब आप जल चड़ाएं तो आपके पैरों पे ना पड़े इसे तुलसी का अपमान होता है श्री कृष्ण कहते हैं नित्य तुलसी के दर्शन से मनुष्य को स्वर्ख की प्राप्ति होती है और तुलसी पत्र से सभी पात नश हो जाते हैं तुलसी का पाउधा हमेश्व ही घर के सामने लगाना चाहिए इसे पूरवथा उत्तर दिश्रा में लगाना सबसे अधिक शुव होता है अगर तुलसी के गमले में दूसरे पाउधे उठ जाते हैं तो उन्हें समय पर हटा देना चाहिए अगर तुलसी के ही अन्य पाउधे उगते हैं तुलसी के पास मरूस धलिय पौधे रखना बेखत अशुब माना ज़ाता है ऐसो पौधों में नकाराथमक उर्जा निकलती है शास्त्रों में कहा गया है कि जिन पौधों से हरी भरी कलियों की उत्पत्ती ना हो उसके स्थान पर काटे निकलते हों तो ऐसे पौधों को तुलसी के पास कभी न रखें बल्कि मरूस धलिय पौधे घर में किसी भी स्थान पर रखने ही नहीं चाहिए इन पौधों के कारण घर का वातवरन बिगड़ जाता है जैसे कई लोग नाखफणी का पौधा सजावट की तो और पर घर में रखते हैं ऐसा करना बिल्कुल कलत है नाखफणी का पौधा तो गल्ती से भी तुलसी के पास न रखें ये तुलसी की संपूर्ट सकारत्मक उज़ा को नश कर देता है लेकिन शास्रों में केले के पौधे का विश्रेश महत्वता आगया है अगर आप तुलसी के पास केले का पेर लगा देते हैं तो आपको कई गुना अधिक लाप मिलेगा केले के पेर में भगवान विश्रों का वास होता है इसे तुलसी के पास लगाने से घर में सुख समरिदी आती है साथ ही जिस थान पर भगवान विश्रो का वास होता है वहाँ पर लक्षमी खुद चल कर आती है पुरानों की अनुसार जिस पर घर में शली ग्राम होता है वेगर, तीथों के समान श्रेष्ट होता है दर्शन से और पूजन से सभी प्रकार के भौतिक सुखों की प्राप्ति होती है ये सुएम भू के कारण इसकी प्रान प्रतिष्ठा करने के आवश्रक्ता नहीं होती इसे अगर तुलसी के पास रखकर इसकी पूजा रोज की जाती है तो व्यक्ति को धन सम्बन दी, खोई समस्या नहीं आती विश्ण पुरान के अनुसा, मृत्यों के समे शाली ग्राम के चरन अमरत का जल सभी पापो से मुक्ति दिलाता है वे मृत्यों के परश्चाल वेकुन दाम चला जाता है ये चरन अमरत अश्रधी के समान है, जो इसका सेवन करता है उसे मुक्ष मिल जाता है कुछ लोग चरन अमरत लेकर अपने सिर पर हाथ देते हैं बलकि शास्त्रों में ऐसा करने का उलिक नहीं किया गया चरन अमरत हमेशा दाएं हाथ से श्रधा भाव से ग्रहन करना चाहिए लेकिन शाली ग्राम घर में लाते समय ध्यान रहे कि वो असली हो आजकल कई प्रकार के शाली ग्राम मार्केट में मिलते हैं जिनकी पूझा करने का कोई फल आपको प्राप नहीं होता घर में केवल एक ही शाली ग्राम की पूझा करनी चाहिए पुरानों में कहा गया है भगवान विश्नो की मूर्ती से कहीं जादा उत्तम होता है शाली ग्राम की पूझा करना शाली ग्राम चंदन लगा कर उस पर एक तुलसी का पत्ता रखना चाहिए प्रते दिन शाली ग्राम को पंचामरत से स्नान कराना शाईए ऐसा करने से सभी जन्मों के पाप नश्ठ हो जाते हैं शाली ग्राम सकारात्मक और साथवित्ता का प्रतीक होता है अंतिम है तपुन बात आपको बता देते हैं कि तुलसी का पौधा कभी लालश में आकर नहीं लगाना चाहिए तुलसी का पौधा लगाएं तो उसकी नित्ते पूटरा करना जरूरी है अगर आप इन नियमों का पालन नहीं करते तो तुलसी का पौधा घर में लगा कर तुलसी मा का अपमान भूल से भी मत करियेगा इससे आपको विप्रीत परनाम भूगने पर सकते हैं दोस्तों इस प्रकार से आप भी तुलसी के गमने में ये चीज़े अवश्य रखें और सची श्रथा से तुलसी के पौधे की दीख भाल करें महालक्षमी आपके जीवन में खुश्यां और धन संपत्ती लेकर आएगी उमीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत अच्छी रही होगी अगर आप ऐसी और वीडियो दिखना चुराते हैं तो हमारे चालन को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और शेयर करें धन्यवाद